RJD gets more aggressive now और rjd का कहना है कि प्रधानमंत्री भगवान तो नहीं है, जाँच तो होगी। यानी इंडिया गठबंधन ने यह क्लियर कर दिया कि अगर शासन आता है तो BJP के सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नहीं, नेताओं को भी जेल जाना पड़ेगा, मंत्रियों को भी जेल जाना पड़ेगा। तो जेल का खेल सिर्फ आप नहीं खेल रहे गौरव भाटिया, जेल का खेल अब दूसरी तरफ से भी ऑन हो गया है।
देखिए अमीर जी, ये जो अगर है ना, इसी में सब कुछ छुपा है। सुनिए,
बताइए, तैयारी है तिहाड़ की? फिर
हाँ मैं बताता हूँ अमीर जी, ऐसा है कि ये कोई अगर जो कहते हैं ना, इसी में सब कुछ छुपा हुआ है। अगर हम आए, आएँगे आएँगे है नहीं, ये जनता इनको ऐसा करारा जवाब देने वाली है, आप देखिएगा पूरा घमंडिया जो है पचास सीटों के नीचे होगा। और उसकी वजह मैं आपको बताता हूं। क्या ये पहली बार आप शब्द कहें? चुनाव का मौसम है, लोकतंत्र का पर्व है। लालू प्रसाद यादव ने कुछ दिन पहले कहा था नरेंद्र मोदी जी की कितनी औलादें हैं, उनको परिवार का दर्द क्या पता। नरेंद्र मोदी जी के लिए परिवार 140 करोड़ भारतीय हैं, आपके लिए पूरा भारत यादव परिवार है। दूसरी बात, क्या मुंबई में बैठक हुई घमंडिया की, उसके बाद लालू प्रसाद यादव ने कितने घटिया गंदे शब्दों का प्रयोग किया नरेंद्र मोदी जी के लिए।
उस परिवार में मणिपुर है गौरव जी नहीं है।
उन्होंने कहा नरेंद्र मोदी जी की,
उस परिवार के अंदर वो बहनें हैं जो वहाँ बैठी हुई थी धरने पर।
बीच में ना बोले प्लीज, बीच में ना बोले।
उस परिवार में वो बहनें हैं।
अमीर जी आप अपनी डिबेट को रेगुलेट कर लें।
उस परिवार के अंदर वो मणिपुर की बहनें हैं नहीं है, ये बताइए।
ऐसे ये पीछे जेल से अरविंद केजरीवाल देख रहे हैं इनको, शांत कराइए इनको प्लीज, शांत कराइए।
उस परिवार उस परिवार के अंदर ब्रजभूषण सिंह है नहीं है, ये बताइए।
नहीं ये शांत कराइए अमीर जी, ये चर्चा का स्तर गिराने आते हैं ये लोग, वैसे ही हैं।
उस परिवार में ब्रजभूषण सिंह है नहीं है, बताइए।
अभी बीच में बोल रहे हैं, मैं तो इनके बीच में नहीं बोला, मैं इनके बीच में बोला था जब मेरी बहन बोली तो भी मैंने सुना।
पता है तुम्हारा स्तर कितना है? पता है तुम्हारा स्तर कितना है? मुझे मुझे स्तर पता है आपका।
अब अमीर जी चलिए, ठीक है ठीक है। वो कहते हैं कि आ, कीचड़ होता है ना, उसमें कमल खिलाते हैं हम लोग, और एक जानवर है वो कीचड़ में खेलता है, उसको मजा आता है कि मैं तो गंदा होऊँगा, दूसरे को भी गंदा करूँगा। मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूँगा, अपनी बात रखना चाहता हूं। आप कृपया करके इनको शांत कराइए, इनकी बारी आएगी ये बोल ले, आँखें न मटकाएँ इधर उधर। केजरीवाल बड़े परेशान हैं, जेल की सलाखों के पीछे से देख रहे हैं तुम्हें।
जानवर का नाम बताइए, जानवर का नाम बता दीजिए गौरव भाटिया, जानवर का नाम भी बता दीजिए, हिम्मत है तो बता दो ना, बता दो, नाम बता दो ना।
वो तु, तुम्हें पता है, तुम्हारी पार्टी में बहुत है, तुम्हारी पार्टी में बहुत है, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, तुम्हारी पार्टी में बहुत है, शांत हो जाओ।
तुम कीचड़ में खेल, तुम कीचड़ में रहोगे, कीचड़ से आए हो कीचड़ में चले जाओगे वापस।
अमीर जी प्लीज इसको शांत। अरे अपना नाम क्यों सुनना चाहते हो भाई, छोड़ो अमीर जी, ये गलत बात है प्लीज।
और आज तुम भ्रष्टाचार कीचड़ में फंस चुके हो, भ्रष्टाचार के कीचड़ में फंस चुकी है भारतीय जनता पार्टी।
अमीर जी मैं शांत हो जाता हूं, चलो।
समझ लीजिए मेरी बात को। अब ये बंगारू जनता पार्टी बन चुकी है, जो ऑन कैमरा रक्षा सौरभ दिलाते से पकड़े गए थे और सजा याफ्ता है, ये भी बता देता हूं आपको,
अरे अमीर जी ये गलत तरीका है। अरे छोड़ो भाई, शराब का ठेका लगाओ भाई।
एक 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 करके गौरव
अमीर जी आपको
आपके इतिहास के लिए।
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया के 30 सेकंड, फिर कुलदीप कुमार मैं आपको मौका दूँगा।
मजा आ रहा है, टक्कर दिखा रहे हैं, ये टक्कर क्या है भाई आप बताइए, बदतमीजी कहते हैं हमारे यहाँ तो इसको।
गौरव भाटिया के 30 सेकंड, फिर मैं आपको मौका दूँगा।
नहीं, मैंने तो खाली इतना बत, मैंने तो खाली
टक्कर दिखा रहे हैं आप, टक्कर
एक,
इतिहास याद दिलाया है
क्या
एक
को
टक्कर है ये?
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
कि ये बंगारू जनता पार्टी के प्रवक्ता
नहीं देखिए देखिए ये बड़ी सीरियस डिबेट है, बड़ी सीरियस डिबेट है, भ्रष्टाचार का मामला है। और देखिए आम आदमी पार्टी के की टॉप लीडरशिप अरविंद केजरीवाल खुद करप्शन के मामले में आ, जेल में गए हैं और आ, उनको अरेस्ट किया गया है और पूरा मामला जो है हाई कोर्ट में आप चैलेंज करने के लिए गए थे।
चार की बात।
हाई कोर्ट ने क्या कुछ कहा है, केस डायरी देखकर, सबूत देख के क्या कुछ कहा है, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है।
अब मैं अभी जी अपनी बात पूरी कर लूं, सब पता है मुझे, न्यायालय के बारे में हमें भी जानकारी है।
गौरव भाटिया, आप अपनी बात, बा, बात को तीस सेकंड में कंप्लीट करिए। गौरव जी।
धन्यवाद।
भ्रष्टाचार में नहीं गए, राजनीतिक द्वेष के कारण गए, राजनीतिक द्वेष के कारण।
मैं याद दिला रहा था, जनता में इतना आक्रोश है। लालू प्रसाद यादव ने लालू प्रसाद यादव ने मुंबई में घमंडिया की बैठक के वक्त कहा था, हम नरेंद्र मोदी जी की नरेती पकड़े हुए हैं, हम चढ़ गए हैं नरेंद्र मोदी पे। आप बताइए, मतलब बौने हैं ये लोग, घुटने तक ना आए नरेंद्र मोदी जी के, केचुए की तरह रेंगते हैं, घोटाले करते हैं, पांच बार दोष सिद्ध हुआ है इनका मामला, और उसके बाद ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। अब मैं पापी आप पे आता हूं, आप मुझे बताइए, पहला सवाल जनता पूछ रही है, जिसको आप कट्टर ईमानदार बुलाते थे वो कट्टर बेईमान निकला।
जी।
अरविंद केजरीवाल को बेल नहीं मिली, मनीष सिसोदिया पंद्रह महीने से जेल में, बेल नहीं मिली। दूसरा सवाल जनता पूछ रही है, मनीष सिसोदिया ने इस्तीफा दिया और वो जेल गए, अरविंद केजरीवाल ने उनसे इस्तीफा लिया तो खुद क्यों नहीं देते? तीसरी बात, अरविंद केजरीवाल भारतीय राजनीति में आए थे सफाई करने, और आज इनका झाड़ू तिनका तिनका हो गया, और सबसे ज्यादा गंदगी अगर किसी ने मचाई है तो वो अरविंद केजरीवाल ने।
ठीक है, ठीक है Gaurav, Gaurav you made your point, Gaurav you made your point. जी जी कुलदीप
दस सेकंड अमित जी,
धन्यवाद,
कुमार, कुलदीप कुमार,
दस सेकंड, Amit जी दस सेकंड,
thank you.
कुलदीप कुलदीप कुमार, देखिए मेरे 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 साथ कृषांक माने हैं, वो बीआरएस के नुमाइंदे हैं, मैं उनका भी रुख करूंगा।
दस सेकंड। देखिए इन्होंने कहा बेल नहीं मिली, इन्होंने
लेकिन Kuldeep Kumar, the point is this कि हाई कोर्ट ने बहुत ही ज्यादा बड़े कमेंट्स करे हैं और ऑर्डर उनका अगर आप पढ़ेंगे विस्तृत रूप से तो बहुत सी बातें हैं, केस डायरी देखकर और सबूतों के आधार पर गिरफ्तारी हुई है।
नहीं, पहले मैं दस सेकंड, मैंने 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 मैंने
क्या आपको लगता नहीं है, क्या आपको लगता नहीं है कि जिस शुचिता की राजनीति को आप आगे बढ़ाने के लिए आए थे और जिस रामलीला मैदान में आप नारे लगाते थे कि शरद पवार चोर है, सोनिया गांधी चोर है, ये आप ये आम आदमी पार्टी के नेता नारे लगाते थे और परिवारवाद के नारे भी लगाते थे, आज उनका साथ लेके कह रहे हैं कि देखिए आम आदमी पार्टी ने गड़बड़ नहीं करी है, आम आदमी पार्टी के नेता ने चोरी नहीं करी है।
देखिए
ये शराब के घोटाले में क्या आपको लगता नहीं है कि आपका पर्दा गिर रहा है नीचे पूरी तरह से?
देखिए मैंने वो ऑर्डर ना, मैंने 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 वो मैंने वो ऑर्डर संजय सिंह जी के केस में भी पढ़े थे। कुछ दिनों बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसको पलट दिया और आज वो जेल के बाहर है, दूध का दूध पानी का पानी हो गया, सच्चाई और ईमानदारी की जीत हुई। पहली बात ये। लेकिन दूसरी बात ये, भ्रष्टाचार पर बात कर कौन रहा है? आज भ्रष्टाचार पे वो लोग बात कर रहे हैं जिनके पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ऑन कैमरा राक्षस होते दलाली लिखते पड़ गए और किसके खिलाफ बात कर रहे हैं?
यही रुकिए, यही रुकिए, आपने बोला ना, आपने बोला ना बीजेपी के एक यही रुकिए, यही इनको ऑडियो डाउन करिए।
वो अरविंद केजरीवाल जी जो इस देश में आईआरएस की नौकरी जो वो
अब अब कुलदीप कुमार, कुलदीप कुमार को दिखाइए। आपने बोला कि गौरव भाटिया की पार्टी नहीं, सुनना पड़ेगा सर, सुनना पड़ेगा, क्योंकि बंगारू, आपने बंगारू लक्ष्मण की बात करी, क्योंकि बंगारू लक्ष्मण का जब इंसिडेंट हुआ तो मैं रिपोर्टिंग में था, मैं रिपोर्टिंग में था, आप राजनीति में नहीं होंगे तब, ना कंचना जी होगी, मैं रिपोर्टिंग में था, मुझे तेईस साल हो गए हैं यही काम करते हुए।
अमीश भाई
और बंगारू लक्ष्मण को, आपने बंगारू लक्ष्मण का नाम लिया, बंगारू लक्ष्मण का क्या हश्र हुआ? बंगारू लक्ष्मण जेल में गया, बंगारू लक्ष्मण ने इस्तीफा दिया और बंगारू लक्ष्मण बीजेपी के किसी भी पद पर नहीं रहा उसके बाद।
भाजपा के कार्यालय में उनकी फ़ोटो लगी हुई है।
क्या अरविंद केजरीवाल के साथ आप सेम ट्रीटमेंट करने को तैयार है जो बंगारू लक्ष्मण के साथ हुआ?
हाँ तो बताएँ गौरव भाटिया भ्रष्टाचारी थे। भ्रष्टाचारी जी कहें, क्या? नहीं नहीं, मेरी बात सुनिए, भ्रष्टाचारी पे क्या, अभी कहें आपके चैनल पे, अभी आपके चैनल पे कहें, अभी आपके चैनल पे गौरव भाटिया जी कहें कि लक्ष्मण बंगारू भ्रष्टाचारी थे और वो ये उन्हें मानते ही अपने आपके कैमरे पे कहें, अपने इनके कार्यालय में क्यों फ़ोटो लगा रखी है?
क्या जो बंगारू लक्ष्मण के साथ हुआ, बंगारू लक्ष्मण के साथ हुआ? जवाब दीजिए इस बात का। अरे इनके मानने से क्या होता है, जब वो सजा याफ्ता हो गए, इनके मानने ना मानने से कुछ नहीं होता, बीजेपी ने उनको दरकिनार कर दिया।
पहली बात ये, और ये किस पे ज्ञान बांट रहे हैं? वो अरविंद केजरीवाल है, सुनिए, वो अरविंद केजरीवाल हैं। अरे ये नहीं मानेंगे, इन्होंने तो गॉडसे को नहीं माना गांधी जी का हत्यारा आज तक, ये तो गॉडसे को आज तक भगवान मानते हैं, ये तो गॉडसे को अपना अपना वो
ठीक है गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, देखिए
मैं उत्तर दे दूँ अब।
मानते हैं आज भी।
मैंने शुचिता की राजनीति की बात करी थी क्योंकि आपने बंगारू लक्ष्मण का एग्जाम्पल दिया, तो बंगारू लक्ष्मण का, स्वर्गीय बंगारू लक्ष्मण का क्या हश्र हुआ वो हम सबने देखा देश की राजनीति के अंदर।
इन्होंने नहीं, दूसरी बात, ये किसके ऊपर उंगली उठा रहे हैं? ये उंगली किसके ऊपर उठा रहे हैं? ये उंगली उनके ऊपर उठा रहे हैं वो अरविंद केजरीवाल जी जो अपनी आईआरएस की नौकरी छोड़कर आए थे इस देश की राजनीति के लिए, ये उन पे आरोप लगाते हैं, इनको शर्म आनी चाहिए अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर।
देखिए आपके पास जवाब नहीं है, आपके पास जवाब नहीं है उस बात का कुलदीप जी, और मैं आपको, आपको इसका दोषी नहीं मानता, मैं आपको इसका दोषी नहीं मानता, आपके पास जवाब नहीं है।
नहीं जवाब दिया अमीश भाई, आप जवाब लेना नहीं चाहते हो।
देखिए
अमीश भाई, आप जवाब लेना नहीं चाहते हो,
नहीं, इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। नहीं नहीं ये बड़ा, नहीं नहीं ये बड़ा डायरेक्ट
हाँ।
नहीं चाहते आप, नहीं चाहते आप जवाब लेना ना, आप जवाब लेना नहीं चाहते हो।
सवाल है कुलदीप, कुलदीप जी, Kuldeep ji all said and done. Kuldeep ji, आप, आप, आप भ्रष्टाचार के विरोध में आंदोलन करके आए और आज भ्रष्टाचार में लिप्त होकर आप पद नहीं छोड़ रहे हैं।
आप क्या चाहते हो कि आप ये चाहते हो कि भारतीय जनता पार्टी जो आरोप मुख्यमंत्री जी पे लगा रही है, हम भारतीय जनता पार्टी सर्टिफिकेट ले लें, आप ये चाहते हो मतलब उनका सर्टिफिकेट ले।
यह बड़ा गंभीर मामला है जी, ये देश, ये देश भूलता नहीं है।
अरे आप बिल्कुल गलत, आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं।
नहीं, lalu yadav ने भी अपना पद छोड़ा था, जेल जयललिता ने भी अपना पद छोड़ा था, आरोप लगने के बाद मदन लाल खुराना ने भी अपना पद छोड़ा था और लाल कृष्ण आडवाणी ने भी अपना पद छोड़ा था।
अरविंद केजरीवाल जी दोषी करार नहीं हुए, समझ लीजिए मेरी बात को। आप इतने बड़े चैनल पे गलत गलत कोट कर रहे हैं। देखिए मेरे मेरे भाई अमीश भाई, मेरे अमीश भाई
मैं देखिए, देखिए पॉलिटिक्स के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर आपको कुछ चीजें नैतिकता के दायरे में करनी पड़ती हैं। नैतिकता का तकाजा यह कहता है कि अब यहां से जो आम आदमी पार्टी कर रही है उसकी क्या पॉलिटिकल मैसेजिंग है, इसकी जानकारी वो ज्यादा बेहतर दे सकती है। लेकिन ए के वाजपेयी मेरे साथ हैं। ए के वाजपेयी, मैं आपसे जानना चाहता हूं शुचिता की राजनीति की तमाम बड़ी बातें, लेकिन आज कौन कहां खड़ा है?
के लिए मुख्यमंत्री जी अपना इस्तीफा दे दें, ये बताइए इस्तीफा मांग कौन रहा है?
आज मोदी को जेल भेजने की बात हो रही है।
भारतीय जनता पार्टी मांग रही है, क्यों दे दें इस्तीफा?
कुलदीप जी शांत रहेंगे ना पचास सेकंड तो।
वो भारतीय जनता पार्टी जिन्हें अजीत पवार को शामिल करा अपनी पार्टी।
ए के वाजपेयी,
देखिए, नैतिकता की उम्मीद किससे कर रहे हैं आप? नैतिकता की उम्मीद होती है जब आदमी पाक साफ होता है। ये तो बेशर्मी का पूरा जामा पहन लिया है लोगों ने, अरविंद केजरीवाल ने, तो अब उसके आगे क्या करोगे? किसी कोर्ट के फैसले को नहीं मान रहे, किसी कोर्ट के फैसले में ऑब्जर्वेशन है उसको नहीं मान रहे, सबूतों को नहीं मान रहे। भ्रष्टाचार में इनका गले गले तक डूब गया है। चार मंत्री इनके अंदर हैं, चार पंजाब में भी अंदर हैं, और पता नहीं कितने लोगों पर केस बना हुआ है। एक और अमानतुल्लाह वक्फ बोर्ड की हेराफेरी करके वो भी जबल जेल जाने वाले हैं। भ्रष्टाचार की मतलब क्या, क्या कर रहे हैं ये लोग? चोरी और सीना चोरी।
हम तो मतलब देश की जनता तो सब चीजें देख रही है, कोई इसको अप्रिशिएट करने वाला नहीं है। ये आंदोलन करके आए थे कि भ्रष्टाचार के खिलाफ, जनता को गुमराह करके और भ्रष्टाचार में पूरी नाव इन्होंने अपनी डुबो दी है और अब कह रहे हैं हम जेल से चलाएंगे। कमाल हो गया भाई। मतलब इनके जो मॉरल कहो कितना हाई है, मतलब झूठ भी बोलोगे और कानून को भी नहीं मानोगे, कोर्ट को भी नहीं मानोगे और BJP को आके जोर जोर से चिल्लाओगे भी। क्या आर्ग्यूमेंट है आपके पास?
लेकिन
भ्रष्ट एफआईआर हो जाती है अगर नॉन बेलेबल ऑफेंस में तो पुलिस उसको अरेस्ट कर सकती है, उनको पावर।
लेकिन ये तो नरेंद्र मोदी को जेल भेजने की बात कर रहे हैं, चाहे संजय सिंह हो चाहे misa bharti हो।
अरे भाई, misa bharti खुद बेल पे है, पूरा परिवार भ्रष्टाचार में लिप्त है। लालू को पांच बार सजा हो गई है कोर्ट से, वो भी बेल पे हैं। इनके लोगों की क्या वैल्यू है? इसकी स्टेटमेंट की कोई कीमत है? क्या जनता इनको सुनेगी कि प्रधानमंत्री को जेल भेजेंगे? प्रधानमंत्री क्या किसी मंत्री के खिलाफ एक तो एलिगेशन बता देते ना जो सस्टेन कर जाए किसी तरीके से। राफेल, पेगासस, हिंडनबर्ग, अडानी, बीस हजार करोड़, न्यू पार्लियामेंट, कितने मुद्दे इन्होंने उठाए, चिपकाए भाग लिए, चिपकाए भाग लिए, क्योंकि कोई तथ्य नहीं है इनके पास।
ठीक है, कंचना यादव रिस्पॉन्ड करना चाहती हैं, आपकी बात पे जनता यकीन नहीं करेगी।
ये कोरी राजनीति करना चाहते हैं और जनता इसका जवाब देगी।